अरे मुख्यमंत्री हो तो भाई बिल्कुल अरविंद केजरीवाल जैसे हो, एकदम तेज। एक्शन के मामले में तो वाह वाह वाह। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी तारीफें आखिर ऐसा क्या कर दिया दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने। देखिए, यूं तो हमेशा ही अरविंद केजरीवाल अपनी कार्यप्रणाली को लेकर चर्चाओं में रहते हैं। वैसे चर्चाओं में रहने के कारण तो और भी हैं। खैर, उन कारणों को किनारा कर असल मुद्दे पर आते हैं। इस बात से आप वाकिफ होंगे कि दिल्ली की बसों में महिलाओं का सफर फ्री है। सफर फ्री है, इसीलिए ड्राइवर्स कंडक्टर्स खास ध्यान देकर बस रोकते ही नहीं है, जिससे लाजमी है कि महिलाओं को काफी परेशानी हो रही थी। अब रोज का सफर जहां मुफ्त में हो सकता था, वहीं सफर के पैसे चुकाने पड़ रहे थे। सामने ही बसें गुजरती थीं, मगर मजाल है कि रुकती। अब दिक्कतें बढ़ने लगी तो शिकायत भी होने लगी और मामला सीधा पहुंचा सीएम दरबार, यानी अरविंद केजरीवाल के ट्विटर पर। महिलाओं की परेशानी के बाद आई शिकायतों का संज्ञान लेते हुए, आम भाषा में शिकायतों में एक्शन लेते हुए सीएम साहब ने एक ट्वीट किया और लिखा, ऐसी शिकायतें आ रही हैं कि कुछ ड्राइवर महिलाओं को देखकर बस नहीं रोकते क्योंकि महिलाओं का सफर फ्री है। इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस बस ड्राइवर के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जा रहा है। बात हुई सख्त एक्शन की और फिर हुआ सख्त एक्शन। अब क्योंकि सीएम साहब की तरह उनके मंत्री भी एक्टिव हैं, तो अरविंद केजरीवाल के ट्वीट के बाद ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कैलाश गहलोत ने भी ट्वीट किया और बता दिया कि चालक परिचालक की पहचान हो गई है। माननीय मुख्यमंत्री के निर्देश अनुसार चालक को बदल दिया गया है और अगले आदेश तक ड्यूटी से भी हटा दिया गया है। चालक और अन्य स्टाफ के खिलाफ जांच शुरू कर दी गई है। वहीं लोगों से अपील भी की गई कि देखिए, अगर आपके साथ भी ऐसा हो कि बस ना रुके तो शिकायत कर सकते हैं। और यहाँ सेट हो गया अच्छी गवर्नेंस का उदाहरण। लेकिन ये भी सत्य है कि अक्सर ऐसे उदाहरण मात्र उदाहरण बनकर ही रह जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि अब की बार ऐसा ना हो और हर शिकायत का यूं ही निपटारा होता रहे। Nation speaks bureau report.